अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं shadiyon wale salan aur pulao। हमने एक कढ़ाई में लेना है आधा कप तेल, जिसको हमने अच्छे से गर्म होने देना है। गर्म होने के बाद हमने डालना है इसमें कुछ गरम मसाले। गरम मसालों में हमने लेना है दालचीनी, एक तेज़पत्ता, दो लौंग, दो इलायची और सात से आठ काली मिर्चें। इन सभी गरम मसालों को डालने के बाद हमने थोड़ा सा इन्हें चटकने देना है। इसके बाद हमने इसमें प्याज डालनी है, जो कि है तीन से चार बड़ी प्याज़ है जिसे हमने स्लाइस कर ली है। प्याज को हमने गोल्डन ब्राउन करनी है। तो चलिए हम प्याज को अच्छे से पका लेते हैं जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए। एक से दो सूखी लाल मिर्चें डाल देनी है ऐसे बीच से तोड़कर। प्याज का कलर हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसमें हमने डालना है हमारा गोश्त, जो कि है हाफ के जी। गोश्त को हमने डालकर अच्छे से भूनना है। गोश्त को अच्छी तरह से भूनने के बाद हमने डालना है नमक। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दें और डालना है हल्दी पाउडर। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से भून लेंगे। हमें कम से कम एक मिनट तक इन्हें चलाते हुए भूनना है। उसके बाद हमने इसको ढक कर तब तक पकाना है जब तक कि इसका पानी ना ख़त्म हो। उसके बाद हमने एक मिक्सी जार में लेना है दो छोटी प्याज, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची। उसके बाद लेना है दो लौंग। उसके बाद लेना है एक टीस्पून ज़ीरा और दो तीन से चार काली मिर्चें, जिसका हमने पेस्ट बना लेना है। चलिए हम अपने गोश्त को चेक कर लेते हैं। हमारा पानी अच्छे तरीके से ख़त्म हो चुका है। अगर आपको लगे आपका पानी नहीं ख़त्म हुआ है तो आपको हाई फ्लेम पर थोड़ी देर तक पकाना है जब तक कि पानी ना ख़त्म हो जाए। उसके इसके बाद हमने डालना है अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि है दो टीस्पून। हमने अच्छे तरीके से इसे मिला लेना है।
मिलाने के बाद हमने डालना है प्याज का पेस्ट जो हमने बनाया हुआ था। उसके बाद हमने थोड़ा सा पानी डाल लेना है। पानी डालने के बाद हमने डालना है एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, जो कि थोड़ा तीखा है। उसके बाद हमने डालना है वन एंड हाफ़ टीस्पून धनिया पाउडर। उसके बाद इन सबको हमने अच्छे तरीके से मिला लेना है। मिलाने के बाद हमने इन्हें ढक कर लो फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक कि हमारा गोश्त ना गल जाए। आप बीच बीच में इन्हें चेक करते रहिएगा और चलाते रहिएगा ताकि ये नीचे से पकड़ ना लें। सालन में हमने एक क्रीमी टेक्सचर लाने के लिए बनाना है एक प्योरी। चलिए बनाते हैं। हमने लेना है तीन से चार बादाम, उसमें डालना है दो इंच खोपरा, फिर लेना है एक टीस्पून खसखस जिसे हम बोलते हैं पॉपी सीड, उसका हमने पेस्ट बना लेना है। जब तक कि हमारा गोश्त हो रहा है, इसी के साथ साथ हम चलिए पुलाव बना लेते हैं। हमने लेना है एक कढ़ाई, जिसमें डालना है हाफ़ कप ऑयल। ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म होने देना है। इसमें डालना है हमने कुछ गरम मसाले, जो कि हैं शाही जीरा, तेज़पत्ता, दालचीनी, दो लौंग और दो इलायचियाँ। उसके बाद हमने एक बड़ी प्याज जिसे हमने स्लाइस कर ली है वो डाल देनी है। प्याज डालने के बाद हमने प्याज को अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन कर लेनी है। जब तक कि हमारी प्याज हो रही है, चलिए हम सालन की तरफ चलते हैं। सालन हमारा हो रहा है, गोश्त काफ़ी हद तक हो गया है। जब हमारी प्याज में हल्का सा कलर आ जाए तो हमने डालना है हाफ़ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इन सबको हमने अच्छे तरीके से भून लेना है। भुनने के बाद हमारी प्याज हो चुकी है। हमने डालना है तीन ग्लास पानी।
पानी डालने के बाद हमने डालना है नमक। नमक आप अपने हिसाब से डालें। अच्छे से नमक को मिला लेना है। हमने ढक कर पानी में उबाला। गोश्त हमारा गल गया है। अब हमने जो पेस्ट बनाया हुआ था वो डाल देंगे और उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद हमने अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद हमने इसे ढक कर लो फ्लेम पर दो मिनट तक पकाना है। जब तक कि हमारा सालन हो रहा है, हमारे पानी में उबाल आ चुकी है। हमने डालना है हरी मटर, जो कि है हाफ़ कप। हरी मटर डालने के बाद हमने डालना है चावल, जो कि हमने पहले से भिगो के रखे थे। आप चाहे तो एक घंटा या आधा घंटा कितना भी टाइम के लिए भिगो के रख सकते हैं। उसके बाद हम दोनों को अच्छे से मिलाकर हाई फ्लेम पर पका लेना है। सालन हमारा हो चुका है। हमने डालना है पानी, जो कि है हाफ़ कप। पानी को डालने के बाद हमने अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद हमने डालना है मखाना लावा। आप चाहे तो स्किप कर दे। मखाना लावा डालने के बाद आप हाई फ्लेम पर ढककर पकाएँगे। चावल हमारा पकना शुरू हो गया है। बीच बीच में हमें इसे चलाते हुए पकाना है। जब आपको लगे चावल हमारा सेवेंटी परसेंट हो गया है और चावल में थोड़ा पानी है तो आप लो फ्लेम पर ढक कर इसे पकाएँ ताकि अच्छे तरीके से पूरा हो जाए। सालन में हमारे उबाल आ चुकी है। हमने डालना है इसमें धनिया पत्ती। धनिया पत्ती डालने के बाद हमने फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। चावल हमारा अच्छे से हो गया है। अगर आपको लगे चावल ज़रा सा भी कच्चा है या फिर नहीं हुआ है, आप थोड़ा सा ऊपर से पानी या दूध डालकर लो फ्लेम पर ढककर पका लें। आप चाहें तो एक से दो टीस्पून ऊपर से मलाई डाल लें, टेस्ट अच्छा आने के लिए। आप चाहे तो स्किप कर दें।
चावल हमारा अच्छे से हो गया है। अब हमने चावल के ऊपर से धनिया पत्ती डालनी है और बीटरूट डालना है, जो कि ग्रेट करके डालना है अच्छा सा कलर लाने के लिए। हमारा shadiyon wala pulao aur salan अच्छे से तैयार हो चुका है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी नई वीडियो आप तक पहुंच सके। अगली वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।